नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बार फिर से साबित कर दिया है कि बीजेपी के साथ सरकार चलाने के बावजूद वो अपने सेक्युलर क्रेडेंशियल के साथ समझौता नहीं करने वाले हैं। उन्होंने बीजेपी की भावनाओं की परवाह किए बगैर विधानसभा के बजट सत्र के दौरान मंगलवार को राज्य में राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर लागू नहीं करने का प्रस्ताव पारित कर दिया। राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर को साल 2010 के फॉर्मेट पर स्वीकार करने के लिए विषय पर चर्चा भी की गई। NRC के खिलाफ प्रस्ताव के पारित होने के दौरान बीजेपी विधायक चुप रहे, लेकिन बाद में उन्होंने नाराजगी जताई। दूसरी ओर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने इसे राष्ट्रीय जनता दल की जीत बताई है। अचानक से सदन में प्रस्ताव लाने और पास करवाने के फैसले से बीजेपी नाराज दिख रही है। सीएम नीतीश कुमार के इस फैसले को लेकर बीजेपी के कई नेताओं ने नाराजगी जताई है। इस मामले पर प्रतिक्रिया देते हुए बीजेपी के नेता और कृषि मंत्री प्रेम कुमार ने कहा कि प्रस्ताव लाने के पहले बीजेपी से कोई चर्चा ही नहीं की गई। जनता दल यूनाइटेड को यह प्रस्ताव लाने के पहले बताना चाहिए था। प्रस्ताव लाना बिहार सरकार का अधिकार है, लेकिन बीजेपी केंद्र के साथ है। जाहिर है नीतीश कुमार ने बीजेपी को ये संदेश दे दिया है कि वो किसी दबाव में आने वाले नहीं हैं। बीजेपी के साथ वो चुनाव लड़ने से लेकर सरकार चलाने का फैसला अपनी शर्तों पर ही लेंगे। अब ये बात साफ हो गई है कि बिहार में जेडीयू अगर बीजेपी के साथ चुनाव लड़ती है तो वह पहले की तरह बड़े भाई की भूमिका में ही रहेगी, यानी बीजेपी से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। आपको ये खबर हमारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और citypostlive.com पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ना ना भूलें। धन्यवाद।